हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कभी हम लोग क्लास टेंथ का इतिहास का चैप्टर नंबर टू पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है इंडो_चाइना_में राष्ट्रवादी_आंदोलन। और आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को देखने वाले हैं। देखिए, हमारा जो आज का ये जो प्रश्न है ना, ये प्रश्न एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग प्रश्न को देख लेते हैं, फिर हम लोग इस प्रश्न के आंसर को देखेंगे। हमारा जो प्रश्न है यह कुछ इस प्रकार से है, Balkan pradeshon mein rashtrawadi tanav kyon panpa। अब देखिए, पहला बात, किसी भी देश में लड़ाई झगड़ा तभी होता है जब प्रजा के साथ नाइंसाफी किया जाता है, यानी एक तरफा होता है। अब ये एक तरफा का मतलब मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि मान लीजिए कोई देश है, उस देश में बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं। अभी हमने एग्जाम्पल के तौर पर ले लिया कि मान लीजिए कोई देश है, उस देश में दो धर्म का लोग है, एक हिंदू है, एक मुसलमान है। अब आप जाहिर सी बात है, देखिए आप इस चीज़ को समझिए अच्छे तरीके से। मान लीजिए अगर हम ज़्यादा हिंदू पर ध्यान दें, यानी हिंदू को ज़्यादा हम सपोर्ट करें, तो जाहिर सी बात है मुसलमान यहाँ पर गुस्सा जाएगा और लड़ाई होगा। या फिर अगर हम मुसलमान को ज़्यादा सपोर्ट करें, ज़्यादा उन लोगों के ऊपर ध्यान दें, तो जाहिर सी बात है हिंदू यहाँ पर गुस्सा जाएगा और झगड़ा होगा। यानी जब भी एक तरफा काम होता है ना, तब भी राष्ट्रवादी तनाव पनपता है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि जो बाल्कन प्रदेश है वहां पर राष्ट्रवादी तनाव क्यों पनपा। इस बात को यहाँ पर हम लोग एकदम अच्छे तरीके से पॉइंट बना बनाकर समझेंगे। तो देखिए कि Balkan pradeshon mein rashtrawadi tanav 1807 ईस्वी के बाद पनपा, क्योंकि अब जो बाल्कन प्रदेश है ना, वहां पर राष्ट्रवादी तनाव कब पनपा था? 1807 में पनपा था। और क्यों पनपा था, तो हम लोग नीचे में जो ये सब जो नीचे दिया गया है पॉइंट, सारे पॉइंट से समझेंगे कि क्यों पनपा था। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट से। इन क्षेत्रों में राष्ट्रवाद तनावों का पनपने का मुख्य कारण रूमानी राष्ट्रवाद का उदय था। यानी वहां पर राष्ट्रवादी तनाव इसीलिए पनपा क्योंकि वहां पर रूमानी, एक रूमानी नाम का मतलब राष्ट्रवाद है, वहां पर उदय हुआ, इसीलिए। चलिए आगे देखते हैं, फिर हम लोग हर चीज को समझेंगे। सेकंड पॉइंट क्या कहता है कि इन क्षेत्रों में जातीय बनावट एवं संस्कृति भिन्न भिन्न थी, जिससे प्रत्येक समुदाय अपने आप को ताकतवर एवं दूसरे को कमजोर सोचते थे। देखिए मेन बात यहां पर आपको सेकंड पॉइंट से सारा चीज आपका क्लियर हो जाएगा। कोई देश है, जैसे कि मैंने आप, आपसे शुरू में ही कहा, अगर वहां पर बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं, वहां की जातीय बनावट अगर जटिल हो, वहां पर भिन्न भिन्न संस्कृति के लोग रहते हैं, तो जाहिर सी बात है कि वहां पर राष्ट्रवादी तनाव होगा ही होगा। क्योंकि कोई भी आदमी कोई भी राष्ट्र, कोई भी समुदाय, कोई भी जाति अपने आप को कमजोर नहीं सोचेगा। वह हमेशा सोचेगा कि नहीं, हम ही यहाँ पर राजा है, हम ही सबसे ताकतवर है। तो यहाँ के लोग भी वैसे ही करने लगे। यहाँ के लोग भी देखिए, यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि अपने आप को ताकतवर एवं दूसरे को कमजोर सोचते थे। वहाँ के लोग भी यही गलत फहमी में है कि हम ज़्यादा ताकतवर है और हमसे जो छोड़कर जो दूसरा आदमी है उन लोग क्या है, कमजोर है। बस ये हुआ मेन मुद्दा। किसी भी देश का, किसी भी राष्ट्र का rashtrawadi tanav पनपने का यही मेन मुद्दा है कि वह अपने आप को ताकतवर सोचे और दूसरे को कमजोर सोचे, तो जाहिर सी बात है वहां से ही क्या होगा, लड़ाई स्टार्ट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, देखिए ध्यान से। तो अभी तक हम लोगों ने यहाँ तक देखा कि जो वहाँ के लोग थे वो अपने आप को, मतलब बहुत सारे जाति, बहुत सारे समुदाय, बहुत सारे संस्कृति के लोग अपने आप को ताकतवर मानते थे और दूसरे को क्या मानते थे, कमजोर मानते थे। अगला पॉइंट क्या कहता है कि 19वीं सदी में ओटोमन साम्राज्य ने आधुनिकीकरण एवं आंतरिक सुधारों द्वारा मजबूत बनने का प्रयास किया, परंतु वे असफल हो गए क्योंकि सभी यूरोपवासी उसके चुंगल से निकलकर स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। देखिए यहाँ पर इस पॉइंट को मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से समझिए। क्या हुआ कि 19वीं सदी में क्या हुआ कि ओटोमन साम्राज्य ने आधुनिकीकरण एवं आंतरिक सुधारों द्वारा मजबूत बनने का प्रयास किया। यानी जो ओटोमन साम्राज्य था ना, वह क्या हुआ, डिजिटल रूप से सोचा और अंदर अंदर में सोचा कि हम क्या होंगे, सबसे मजबूत बन जाएंगे, और जब हम सबसे मजबूत बन जाएंगे तब हमको तो कोई हरा नहीं पड़े, हरा नहीं पाएगा, यानी हम सबसे ताकतवर हो जाएंगे। लेकिन उन लोग क्या हुआ वहां पर, उन लोग क्या हुआ वहां, वहां पर उन लोग असफल हो गया। उन लोग क्या हुआ, असफल हो गया। उन लोग असफल इसीलिए हुआ क्योंकि जो यूरोपवासी है ना, उन लोगों ने क्या किया, स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। उन लोग सोचा कि अब हम लोग किसी के गुलाम में नहीं रहेंगे, हम अपना गणतंत्र देश बनाएंगे, हम एकदम स्वतंत्र रहेंगे। बात समझ रहे हैं, ठीक है। तो ये था हमारा ये पॉइंट। अब हमारा जो लास्ट पॉइंट क्या कहता है देखिए, लास्ट पॉइंट देखिए कि जब सारे यूरोपवासी ऐसा करने लगे तब बाल्कन क्षेत्रों में गहरा टकराव होने लगा। राज्य में सभी एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या का भाव रखने लगे। हर एक राज्य अपने लिए अधिक से अधिक इलाका हड़पने लगा, जिसके चलते बहुत सारे युद्ध भी हुए और बाद में प्रथम विश्व युद्ध हुआ। देखिए कितना सुंदर सा बात। अब देखिए यूरोपवासी तो स्वतंत्रता की घोषणा कर दी, तब क्या हुआ कि जब सारे यूरोपवासी ऐसा करने लगे तब बाल्कन क्षेत्रों में गहरा टकराव होने लगा। राज्यों में क्या होने लगा कि सभी एक दूसरे के प्रति ईर्ष्या का भाव रखने लगा, यानी सब सोचने लगा कि हम सबसे ताकतवर है और जो मेरे सामने, मेरे जो अपोजिशन में है, जो मेरे अपोजिट में है, वह क्या है, कमजोर है। तो इससे इससे क्या हुआ कि हर एक राज्य क्या हुआ, अपने लिए अधिक से अधिक इलाका हड़पने लगा, जिसके चलते बहुत सारे युद्ध हुआ और बाद में क्या हुआ, प्रथम विश्व युद्ध भी हुआ। ठीक है, आशा करता हूँ ये एक प्रश्न का आंसर आपको अच्छा लगा है और आप समझ गए हैं। अगर आप नहीं समझ पाए हैं तो आप वीडियो को बार-बार देखें, आप समझ जाएंगे। और ये जो प्रश्न है ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि Balkan pradeshon mein rashtrawadi tanav kyon panpa। इसी तरह से हमारा वीडियो आता रहेगा और हम लोग एक एक करके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.